Hello friends, welcome to our classes. मैं उपेंद्र पांडे। गाइस, मैं जैसा कि आप लोग को आज मैं इस टॉपिक के बारे में कुछ ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं जो कि आप लोग को सबसे पहले interview वगैरह होता है या फिर हम कहीं भी किसी भी कंपनी में जाते हैं तो किसी के भी सामने अपना introduction किस प्रकार से दें, आज मैं ऐसी चीज़ों के बारे में बात करने वाला हूँ। यहाँ पे आप लोग को मैंने कुछ ऐसे लेक्चर्स छाँटे, फिर वहाँ पे मैंने कुछ ऐसे मैम को देखा, फिर यहाँ पे मैंने आपको दिखाने के लिए उनकी वीडियो को क्रॉप किया। क्रॉप करने के लिए आपको मैं इस चैनल पर दिखाने के लिए कोशिश करूंगा। ठीक, यहाँ पे आप लोग को self Introduction किस प्रकार से दिया जाएगा तो सबसे बेस्ट तरीके से, एकदम इजी तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसा कि आप लोग यहाँ से देख पा रहे हैं video को।
एक करके सीखते हैं। सबसे पहले शुरुआत कहाँ से होगी? ग्रीटिंग्स से। किसी भी कॉन्वर्सेशन की शुरुआत और अंत आपको पता होना चाहिए, तब आप बहुत ही आराम से इंप्रेसिव वे में बोलते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है ग्रीटिंग्स का। ग्रीटिंग्स मतलब अभिवादन। तो कैसे शुरू करते हैं आप? ग्रीटिंग्स क्या होती हैं आपकी? हाय, हेलो, हे, सब कुछ आप बोलते हैं। लेकिन अगर interview के लिए गए हैं तो आप हाय नहीं बोल सकते। क्या नहीं बोल सकते? हाय नहीं बोल सकते, हे नहीं बोल सकते। क्या बोलेंगे आप? या तो good morning, good afternoon, good evening, समय के अकॉर्डिंग, ये आपको पता ही होगा। या फिर आप हेलो बोलिए, हेलो फॉर्मल है। उसके बाद आप सर, मैडम जो आपके सामने हो, मान लीजिए आप स्टेज पर ये चीज़ बोल रहे हो, introduction स्टेज पे खड़े हैं, आप दे रहे हैं, सामने पब्लिक बैठी है, एवरीवन बोल दीजिए। तो गुड मॉर्निंग सर या गुड मॉर्निंग एवरीवन, ठीक। हे, हाय नहीं बोलना। क्लियर? ग्रीटिंग्स हो गई। अब आगे बढ़ते हैं, क्या होगा अब? Thank them, ठीक। ये thank them मतलब अब आप thank you बोलिए, ये अपॉर्चुनिटी दी ना उन्होंने बोलने के लिए, तो आप कैसे बोलेंगे ये आपको रट लेना है, इसको आप याद कर लीजिए, ठीक है। First of all thank you very much for giving me the opportunity to introduce myself in front of you. ये आप याद कर लीजिए। अगर इंटरव्यूअर भी आपसे पूछता है तो आप ये बोलेंगे। अगर आपको ये याद नहीं होता, लंबा लग रहा है, तो छोटा ऑप्शन है thanks for giving me the opportunity, इतने पे आप रुक सकते हैं, इतना भी बहुत है। उसके बाद आप आगे वाले स्टेप पे आ जाएंगे। अब ये भी बोल दूं, not necessary, important नहीं है कि बोलना ही बोलना है, ठीक है, जरूरी नहीं है कि आपको बोलना ही बोलना है। ग्रीटिंग के बाद आप सीधे अपना नाम बोल सकते हैं, ठीक। तो यहाँ आते हैं नाम पे। नाम बताने का तरीका I am, फिर आपको पूरा नाम यूज करना याद रखिएगा interview में स्पेशली। तो अगर interview में है तो पूरा नाम, अगर आप इनफॉर्मली किसी से मिल रहे हैं तो सिर्फ आप अपना पहला नाम बोल सकते हैं। सो I am Kanchan Keshari या my name is Kanchan Keshari. एक एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, my name is Aarti Keshari, ठीक है, मान लीजिए आपका नाम आरती है। Don't say, क्या नहीं बोलना, my self, my self से शुरुआत नहीं करनी, a big no, no way, नहीं बोलना, गलत होता है ये, स्पेशली interview में तो बिल्कुल भी नहीं बोलना।
ठीक है, तो I am से या my name is से आपने शुरू किया, और अगर आप इनफॉर्मली मिल रहे हैं तो सिर्फ इतना बोल दिया my name is Kanchan, that's it. ठीक, तो आपने ये देख लिया, ये देख लिया, ये देख लिया। अब आगे बढ़ते हैं, क्या है चौथा पॉइंट, प्लेस। एक चीज़ अब बहुत इंपॉर्टेंट है बता दूं, सपोज कि आप इंटरव्यूअर के रूम में गए interview देने के लिए, उसने पहले ही आपसे हाय हेलो हो गया, नाम भी पूछ लिया, आपने नाम भी बता दिया। अब वो कह रहा है tell me something about yourself, तो वहां पर आप फिर से हाय हेलो या नाम नहीं बताएंगे, फिर आप यहाँ से शुरुआत कर दीजिएगा। मतलब जितने स्टेप्स हो चुके हैं उन्हें नहीं बोलना है, रिपीट नहीं करना है अपनी चीज़ों को, ठीक। नाम पता है तो आप सीधे प्लेस से शुरू कर दीजिए। इस तरीके से आप आगे बढ़ते जाएंगे। तो प्लेस में आने में क्या है, I am from से शुरू कर सकते हैं, या I belong to से शुरू कर सकते हैं, या फिर I hail from से शुरू कर सकते हैं। ये तीनों ही वर्ड आपके I am from, I belong to या I hail from वो जगह बताते हैं जहां आपका जन्म हुआ है, जहां से हैं आप, ठीक, जहां रहते हैं वो नहीं है, जहां से हैं आप, जहां आपका जन्म हुआ है। तो ये आपने बोलना है। फिर आप ये बोल सकते हैं, यहाँ पर सेंटेंस को एंड कर सकते हैं। सपोज कि मैं बोल रही हूँ I am from Delhi, मैं दिल्ली से हूँ, ठीक है, या फिर I belong to Delhi ये बोल दिया, या फिर I hail from Delhi but currently living in Chandigarh. तो ये जो है ना करेंटली लिविंग इन, ये वो जगह है जहां आप रहते हैं। इसका मतलब है कि मैं दिल्ली से हूं लेकिन अभी इस वक्त मैं कहाँ रहती हूँ, चंडीगढ़ में। तो यहाँ आप देख सकते हैं I hail from Delhi but currently living in Chandigarh. अब वापस आते हैं, यहाँ पे ये इटसेल्फ क्यों लिख रखा है। इटसेल्फ आप तब यूज़ करेंगे जब interview की अगर बात करें, interview है तो interview उसी जगह पर है जहाँ से हैं आप। तो अगर दिल्ली में ही interview है, क्योंकि मैं दिल्ली से हूँ बोल रही हूँ और दिल्ली में ही interview है, तो मैं बोलूँगी I am from Delhi itself, मतलब मैं दिल्ली से ही हूँ, I belong to Delhi itself. और अगर अलग जगह पे है तो इटसेल्फ लगाने की ज़रूरत नहीं है। So I am from Delhi, अगर वहीं पे interview है तो दिल्ली इटसेल्फ। क्लियर, ये समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, your job. Your job का मतलब कि आप क्या करते हैं। अगर आप कुछ नहीं करते तो भी आप इसका यूज़ करेंगे। शुरुआत कैसे करेंगे, I am फिर ए या फिर एन। इसको कैसे यूज करता है, इस वर्ड पे। तो I am ए या फिर an. I am a home maker, मतलब मैं एक गृहिणी हूँ। I am a teacher, मैं एक अध्यापिका हूँ। I am an engineer, I am a businessman. ये कब यूज़ करेंगे आप, मान लीजिए आप किसी से कैजुअली मिलते हैं तो वहाँ पे आप क्या बताएंगे, I am a businessman, अगर आप एक बिजनेसमैन हैं तो, और कोई प्रोफेशन है तो वो, ठीक, ये आपने बता दिया। अब आते हैं पर्सनालिटी पे। पर्सनालिटी मतलब आपका व्यक्तित्व, आप कैसे हैं। I am से शुरू कर सकते हैं और बस उसको बता के ख़त्म कर सकते हैं, या फिर I am ए या एन का यूज़ करेंगे और लास्ट में पर्सन लगा देंगे। क्या यूज़ करना है देखिए, I am open minded, मैं खुले विचारों का हूँ। I am a goal oriented person. अब ये वाला जो है गोल ओरिएंटेड, ये दिखा रहा है कि स्पेशली जॉब वगैरह में यूज़ होगा, तो interview है तो ये यूज़ कर लिया, नॉर्मल है तो ये भी चलेगा। उसके अलावा देखिए I am a creative and hard working person, ठीक, I am a creative and hard working person, आपने यहाँ जोड़ दिया। ये जो वर्ड्स हैं ये ये hard working, creative, goal oriented, ये सब हैं एडजेक्टिव्स। तो जब आप किसी की पर्सनालिटी बताएं या अपनी पर्सनालिटी बताएं तो क्या यूज़ करते हैं? एडजेक्टिव्स, जैसे कि एफेबल मतलब मिलनसार, ब्रेव मतलब बहादुर, काम, जेंटल, कर्टियस एटसेट्रा। तो ऐसे बहुत सारे एडजेक्टिव्स होते हैं। अब देखिए आप इतने लोग मुझे देख रहे हैं, मुझे नहीं पता है कि आपका नेचर कैसा है, उसके लिए मैं बहुत सारे एडजेक्टिव्स यहाँ लिखती हूँ, उसकी जगह मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में, मेरे टेलीग्राम ग्रुप में आपको पीडीएफ दे दे रही हूँ, वहाँ पे जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप की, वहाँ जाकर वो पीडीएफ ले लीजिए, उसमें से जो भी पर्सनैलिटी आपकी है, जो व्यक्तित्व, वो उठा लीजिएगा आप और वो आप अपने introduction में ऐड ऑन कर लीजिएगा, ये आपके बहुत काम आएगा। एक लंबी लिस्ट वहाँ पर मैंने दी हुई है। तो ये आपने बता लिया। अब आगे बढ़ते हैं, अब एक झलक देख लीजिए, ठीक, हमने कहाँ तक कवर किया है, देखिए वन से लेके हमने सिक्स तक कवर कर लिया, greetings, thanking and name, place, your job, personality, ठीक। अब इसकी एक झलक देखिए, बहुत मज़ेदार है, बिल्कुल मक्खन की तरह आपको लगेगा। Hello, my name is Kanchan Keshri, I am from Prayagraj, I am a teacher, I am an affable person. समझ में आया यहाँ तक? ये हो गया आपका, किसी से भी कैजुअली अगर आप मिले हैं तो ये जवाब दे सकते हैं। अगर interview में यहाँ तक का जवाब देना हो तो एक झलक उसकी देखिए। Hello sir, thanks for giving me the opportunity to introduce myself. My name is Kanchan Keshri, I am from Prayagraj, I am a creative and hard working person. यहाँ पे हमको ये चीज़ यूज़ करनी है जो कि उन्हें लगे कि ये एसेट हो सकता है हमारी कंपनी के लिए, ठीक है। तो ऐसी चीज़ यूज़ करनी, कहीं से भी मुश्किल लगा, बिल्कुल आपने स्टेप्स वाइज फॉलो किया, सब कुछ आसान लगा, यहाँ तक हमने कवर भी कर लिया एंड I am sure कि ये आप बड़े आराम से बना लेंगे। अगर अभी तक आपने यहाँ तक अच्छे से समझ लिया तो फटाफट comment सेक्शन में जाकर आप भी प्रैक्टिस कर लीजिए, अपना introduction ऐसे बना के comment सेक्शन में लिख लीजिए। इवन मैं तो कहूँगी अपनी प्रैक्टिस के लिए पहले video को पॉज कीजिए और इतना लिख लीजिए, फिर आगे बढ़ते, क्योंकि अब हम बात करने वाले हैं कहाँ, क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की, ठीक है। तो जल्दी से आगे बढ़ते हैं। I hope कि अब आपने लिख लिया हो। चलिए, क्वालिफिकेशन में क्या है कि अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप बोलेंगे I am in class seven. ये interview की बात नहीं है, क्लास सेवेंथ का स्टूडेंट interview के लिए नहीं जाएगा। तो जो भी आपका क्लास हो वो यूज़ करेंगे। यहाँ पे टी एच सेवेंथ नहीं यूज़ करना, अगर सेवेंथ बोलते हैं तो आगे स्टैंडर्ड या फिर ग्रेड लगाएंगे। I am in seventh standard या I am in seventh grade, ठीक। उसके बाद I am in B A first year, अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आप इसे यूज़ कीजिए, first year, second year, third year, जो भी हो आप उसे यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इनमें से आप कोई भी लाइन चूज़ कर सकते हैं। अब अगर आप interview में गए हैं तो आप बताते हैं कि आपकी डिग्री क्या है, कौन से सब्जेक्ट में है, कौन से यूनिवर्सिटी से है, तो वो बताने के लिए ये सेंटेंसेस फॉलो कीजिए। I have a bachelor's degree, बहुत ही सिंपल है, I have a bachelor's degree in subject लिख देंगे, फ्रॉम यूनिवर्सिटी लिख देंगे। और मास्टर्स, अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो आप मास्टर्स यूज़ करेंगे, I have a masters degree in subject from university. ठीक, कोई एक्स्ट्रा कोर्स किया है बोलिए I have done 3 months course, कोई भी अगर 6 मंथ्स का है I have done 6 months course, फिर इन और फिर वो कोर्स, ठीक, इन ब्लॉगिंग हो गया ये। तो देखिए एक एग्जाम्पल देख लीजिए, I have a masters degree in English language from Delhi University. Clear, ये आपका एग्जाम्पल सेंटेंस बन गया आपके interview के लिए। यहाँ आपने समझ लिया। अब एक चीज़ और बता दूं कि अगर आप interview के लिए स्पेशली गए हैं तो यहाँ पर आप योर जॉब ना मेंशन करके ये वाला स्किप करके यहाँ से सीधे इस पे आएंगे और उसके बाद यहाँ आ जाएंगे, फिर आगे बढ़ते जाएंगे। ठीक है, स्किल्स और एक्सपीरियंस बताना है। I am a fresher, ये कौन यूज़ करेगा? जब देखिए एक्सपीरियंस उसी के पास होगा जिसने काम किया हो। आप अभी अभी कॉलेज पास आउट हैं तो अभी तो आप interview के लिए ही गए हैं, तो वहाँ पर आप क्या बोलेंगे, I am a fresher. I have 3 years experience in, जिसके पास एक्सपीरियंस हो वो ऐसे सेंटेंसेस यूज़ करे। I have 3 years experience in, अब यहाँ पर वो चीज़ यूज़ करेंगे किस चीज़ में एक्सपीरियंस है, ठीक है, मतलब जो काम आपने किया हो। I have 3 years of experience, चाहे ईयर्स एक्सपीरियंस या ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस यूज़ करेंगे फिर वो चीज़। देखिए एग्जाम्पल यहाँ है, I have 3 years experience in marketing, ठीक, इस तरीके से जो काम आपने किया हो वो मेंशन कर देंगे, बहुत ही आसान है। I have some years experience, जितने भी ईयर्स का एक्सपीरियंस हो। या फिर देखिए ये I have been working for 3 years, ऐसे भी आप बोल सकते हैं। और ऐसा तब बोलिए जब आपको ये बताना हो किस कंपनी में और किस पद पर आप थे, ठीक। So I have been working for 3 years at, यहाँ पे कंपनी का नाम, एज ए या फिर एन, और यहाँ पर आपका जो रोल था। तो देखिए एग्जाम्पल यहाँ, I have been working for 3 years at ICICI bank as a branch manager. Clear, समझ में आ गया यहाँ तक, ये भी आपने बता लिया। अब आगे बढ़ते हैं, आते हैं फैमिली पे। एक और टिप, अगर आप interview के लिए introduction नहीं दे रहे हैं, नॉर्मल कैजुअल Introduction दे रहे हैं, तो आप ये वाला और ये वाला स्किप कर सकते हैं, ठीक। वहाँ आपको एक्सपीरियंस बताने की ज़रूरत नहीं है, कौन से सब्जेक्ट में आपने किया इसकी भी ज़रूरत नहीं है। सिंपल आप इतना ही बोल सकते हैं, I am, I am a graduate और I am a post graduate, बस इतना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फैमिली पे आते हैं। फैमिली बताना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल सा बताएंगे, बहुत डिटेल नहीं देना है आपको फैमिली में। I live in a nuclear या फिर जॉइंट फैमिली। न्यूक्लियर मतलब छोटा परिवार, जॉइंट फैमिली बड़ा परिवार। या फिर there are members बता दीजिए कितने हैं। मेरे घर में 9 हैं तो मैं बोल रही हूँ there are 9 of us in my family, तो यहाँ वो नंबर लिखना है, ठीक, इसको बोलना नहीं है, ये मैंने आपको बताया कि यहाँ लिखना है। या फिर there are 9 people in my family, या there are 9 members in my family. फिर दे आर करके अगर आप कैजुअल मीटिंग है ना तो वहाँ पे आप बोल सकते हैं बढ़ा के बताना चाह रहे हैं, they are my parents, grandparents, siblings, uncles, aunts, जो बताना चाहें आप वो ऐड ऑन कर लें। तो एक सेंटेंस में सिंपल सा बनाएंगे, there are 9 of us in my family, ठीक, एक छोटा सा एक सेंटेंस में बता दिया फैमिली के बारे में। अब आते हैं हॉबीज़ बता दीजिए अपनी। माय हॉबी इज़ बताइए अगर कोई एक हॉबी है, हॉबी मतलब जो चीज़ आप पसंद करते हैं। अगर ज़्यादा है तो माय हॉबीज़ आर बताइए। अगर आर बोला है तो आपको 1, 2 या 3 हॉबीज़ उसमें जोड़नी पड़ेंगी। एक बताया है तो ऐसे, और आई एन जी लगा के बताएंगे तो आसान लगेगा। My hobby is dancing, my hobby is singing, my hobby is cycling, ठीक, या फिर my hobbies are dancing and singing, my hobbies are playing and watching cricket. Clear, ये समझ में आ गया। अब ये भी है कि ये चीज़ें अब बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, क्योंकि अब क्या है कि हम नए-नए तरीके से बोलते हैं ना। I like बोल लीजिए, लव बोल लीजिए, एंजॉय बोल लीजिए। मैं कहूँगी उसे भूल जाइए, पुराना तरीका यही अपना लीजिए। तो क्या बोलिए, I like dancing, I love singing, I enjoy playing cricket, इस तरीके से आप बोल सकते हैं। और अगर आप ज़्यादा हॉबीज़ बता रहे हैं ना तो यहाँ कोई चेंज नहीं आएगा। I love, like या एंजॉय जो भी बोले, डांसिंग एंड सिंगिंग आप जोड़ के बोल सकते हैं, यहाँ कोई चेंज नहीं आएगा। ये आप समझ गए, हॉबीज़ भी हो गई। अब लास्ट एंड योर आंसर, ठीक, जो आप बता रहे हैं अपना introduction, अब उसे एंड करने का समय आ गया। क्या पूछा गया था, tell me about yourself, तो आप बोलिए that's all about me, thank you. इतना कह के आप अपनी बात को एंड कर दीजिए। I hope कि आपको ये बहुत ही आसान लगा हो। अब फिर से video को आपको पॉज करना रहेगा और अपना introduction अब आपको कंप्लीट करना है। मैंने आपको बता दिया कि ये और ये आप स्किप कर सकते हैं अगर आप interview के लिए नहीं गए हैं, interview में introduction नहीं दे रहे हैं तो। और अगर आप interview में दे रहे हैं और ये बताना है आपको तो ये स्किप कर देंगे, ठीक है। इतना आप समझ गए। I hope कि अब आप बहुत आराम से introduction लिख लेंगे। एक झलक मैं देती हूँ जो मैंने अभी आपको दिखाया था, उसमें थोड़ी बातें और ऐड ऑन करनी है ना आगे के points. Hello, my name is Kanchan Keshri. I am from Prayagraj. I am a teacher. I am an affable person. There are 9 of us in my family. I love reading and talking. That's all about me. Thank you. ठीक, यहाँ पे अगर आप ये नहीं भी ऐड करते हैं, ठीक, क्योंकि कैजुअल मीटिंग का है ये, फॉर्मल नहीं, ये interview का नहीं, तो आप that's all about me thank you नहीं बोलते हैं, आप सिंपली इतना बोल सकते हैं रीडिंग एंड टॉकिंग। मान लीजिए वो जो पर्सन है आपके फ्रेंड का फ्रेंड है, तो आप क्या बोल सकते हैं, that's all, now you tell me about yourself. ऐसे करके बात को आगे कंटिन्यू कर लेंगे। और अगर फॉर्मल वाला interview का है तो एक झलक उसको भी देख लीजिए। यहाँ तक हमने कंप्लीट किया था ना, यहाँ तक अब हम आगे बढ़ते हैं। I have a master's degree in English language from Delhi University. I have 3 years experience in marketing. There are 9 people in my family. I love reading. That's all about me. Thank you. ठीक, एक सिंपल सा introduction आपने बना लिया। फिर से video को पॉज करना है और आपको अपना introduction नीचे लिख कर बताना है। ठीक है, I hope कि जहाँ पर भी आपको लग रहा है कि ये सीखने वाली चीज़ है या मुझे नोट डाउन करना चाहिए, आप video को पॉज कर करके नोट डाउन कर रहे हो। तो गाइज अगर video पसंद आई हो तो आपको क्या करना है, इसे लाइक करना और शेयर तो खूब कीजिएगा ताकि हर एक बच्चे के पास ये video पहुंच जाए और समझ में आए कि भाई introduction देना है, कोई बहुत बड़ा पहाड़ नहीं तोड़ना। Introduction आप सबको ये सब कुछ पता है, बस इसे एक तरीके से मैंने सीक्वेंस में लगा दिया ताकि आप आराम से इसको समझ पाएँ।
I hope guys यहाँ पे आप लोग को जितना भी मैम बताई, ठीक, यहाँ पे आप लोग को सभी चीज़ों के बारे में, सभी introduction की यानी सभी पॉइंट से पूरा विधिवत सही ढंग से समझे होंगे। ठीक, तो बस गाइज आज के लिए इतना। अगर video अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद।